देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को नारियल की लड्डू बनानी के बीडिये बता रही हैं, ये नारियल की लड्डू मैंने गूर्स से बनाया है, इसमें मैंने चेनी या मावा, दूद्ध, कुछ भी नहीं डाला है, ये बिल्कुली ट्रेडिशनल तरीके से बना ह देखिए फैंस, हमारे गूर्ड की चाशनी देयार हो चुकी है, एक कप फ्रेश नारियल का गुराजा ले रही हूँ, आज पर मैं नारियल को तवड़ा हस्ते से भूले हूँ, अब पर ये मैं गूर्ड की चाशनी बन चुकी हूँ, इसे मैं चान के डाली हूँ, नहीं तो चान के नहीं रहागा, तो भूर्ड में जब बंदगी होती है, वह बार चंती में मेरा आजाएगा, अब मैं गैस को फुड़ा हाइप कर देती हूँ, और इसे हम जल्दी-जल्दी चलाते रहेंगे, नोगर नहीं ये दावी हूँ, देखें फैंस, ये हमारा नाडियल बोड़ी कड़ोग सुप शुकर है, देखें फैंस, ये गूर और नाडियल को इक साथ मिस्टरन को मैंने एक लेट में रिकाल दिया है, अब मैं इसके लड्डू बनाऊंगे, अब मैं इनके लड्डू बनाऊंगे, हाथ में मैंने थोड़े से घी लगा लिये, देखें फैंस, मैं इसे काजू से गार्निस कड़ देती हूँ, ये बिल्कुल भी ऑप्सनल है, अगर आपके पास ना हो तो आप इसे ना भी कर सकते हैं, ये मस्ट जस इसे मैं सजावट के लिए कर रही है, दोस्तो नारियल का लड्डू सभी लोगों को बहुत प्रिय होता है, जैसा कि हम लोग जानते हैं, क्रिश्न भागवान का जन्माश्टमी में हम लोग नारियल का लड्डू मस्ट बनाते हैं, घर में बच्चे लोगों को भी नारियल के लड्डू बहुत ही पसंद होते हैं, मेरे बच्चों को यह काफी पसंद है, आप लोगों के भी घर में बच्चे लोगों को काफी पसंद होगा, कि यह हमान कि अफस्पाहिए से खाना को हेट में बच्चे लोगज के लिएवान, कि कुछ इसबर को, misunderstood, कि काफी यहलों कि रहा हाऊ है।, टहाया काफी नारियल को आएledवत, कर दो कर दो